तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन में बेसिकली ये जो क्वेश्चन है नीट 2019 में आया है और इस क्वेश्चन को अगर हम लोग बेसिकली करते हैं तो सबसे पहले देखते हैं टू सिमिलर इक्वी कन्वेक्स लेंस है, मतलब कन्वेक्स लेंस है और इक्वी है, फोकल लेंथ हर एक का एफ है, केप्ट को एक्सियली रखे हैं, कॉन्टैक्ट ईच अदर, और इनका कॉम्बिनेशन फोकल लेंथ एफ वन है। ये जो पार्ट है वो फर्स्ट पार्ट है क्वेश्चन का, ठीक ना। और क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है कि उनके बीच का स्पेस जो है फील्ड कर देते हैं two glycerine such that refractive index 1.5। तो अब जो फोकल लेंथ है वो एफ टू हो गया और पहले कितना था, एफ वन था। तो एफ वन रेशियो एफ टू की कैलकुलेशन करनी है, बात समझ में आया। तो इस क्वेश्चन को बेसिकली अपने दो पार्ट हैं। तो पहला पार्ट सबसे पहले अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करूं तो इस क्वेश्चन का जो फर्स्ट पार्ट है प्यारे बच्चों, मैं उस पर आता हूं। तो फर्स्ट पार्ट में भी यही है कि दो लेंस है और एक लाइन में रखे हुए हैं, कोएक्सियली, मतलब ये लीनियर लाइन है और दोनों लेंस अपने ऐसे कुछ रखे हुए हैं, दोनों इक्वी हैं और कन्वेक्स हैं, तो कुछ ऐसे अपना रखे हुए हैं। और इक्वी है मतलब इसकी भी रेडियस आर है, इसकी भी रेडियस आर है और हर एक रेडियस आर है और ए भी आर है, ठीक है। तो अगर इसकी फोकल लेंथ एफ है, इसकी फोकल लेंथ है, तो इन दोनों की जो कंबाइंड फोकल लेंथ है, combined focal length, focal length वो, वो जो है भाई दो लेंस को कंबाइंड करोगे तो तीसरा तो मिलेगा ना, कंबाइंड फोकल लेंथ एफ वन है। तो अगर मैं लेंस कॉम्बिनेशन का फार्मूला लगाता हूँ तो कंबाइंड फोकल लेंथ एफ वन की value one upon F plus one upon F के इक्वल हो जाएगा। और कन्वेक्स लेंस है तो एफ क्या होगा, इसका भी फोकल लेंथ पॉजिटिव है और इसका भी फोकल लेंथ पॉजिटिव है। तो इसका मतलब ये हुआ कि टू अपान एफ, इसका मतलब ये हुआ कि जो एफ वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो एफ बाई टू। तो एक इक्वेशन तो मुझे यहाँ से मिल गया पहला, ठीक है ना। साइन अगर इसमें रखोगे तो दो लेंस को कंबाइंड करोगे तो एक तीसरा सिंगल लेंस मिलेगा जिसकी फोकल लेंथ एफ वन होगी। ये इनके जोड़, दो को जोड़ोगे तो तीसरा मिलेगा। तो इस हिसाब से ये this is the part first. अब ये कहता है पार्ट टू में कहता है केस टू, इस क्वेश्चन का ये कहा जाता है कि इन लेंस के बीच का जो खाली जगह था, स्पेस था, जैसे ये दो लेंस अब आपस में रखे थे, this is the lens first and this is the lens second. तो ये जो लेंस है वो दोनों रखे हुए हैं, तो इनके बीच की जो खाली जगह है, इनके बीच की जो स्पेस है, ये वाली स्पेस, वो एक फ्लूइड ग्लिसरीन से हमने भर दिया, ठीक है ना। This fluid space filled with a glycerine. तो अब यहाँ पे इसकी जो फोकल लेंथ है वो तो एफ ही थी और इसकी फोकल लेंथ एफ ही थी, और इसकी जो है फोकल लेंथ वो दिया नहीं है, we don't know about फो, आ, क्या दिया है क्या, एक बार एक बार चेक कर लो। When the space between them combined with glycerine, अच्छा फोकल लेंथ दिया नहीं है, लेकिन बाई सिमेट्री अगर तुम देखोगे ये जो यहाँ से कर्वेचर, इसका refractive index mu is equal to one point five है, तो इक्विवेलेंट अब यहाँ यहाँ पे तीन लेंस निकलेगा, ठीक ना, ये वो ये तीन लेंस की तरह सिस्टम थ्री लेंस क्रिएट हो गया, समझे। यहाँ पर जो है तीन लेंस, पहला ये वाला लेंस, इसका फोकल लेंथ तुम्हें पता है एफ, और यहाँ पे ये जो ग्लिसरीन है वो एक इस तरह से कॉन्केव लेंस की तरह ट्रीट होगी, जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर यही है आर है, और इसका भी रेडियस ऑफ कर्वेचर आर है, तो इसका भी रेडियस ऑफ कर्वेचर आर है और इसका भी रेडियस ऑफ कर्वेचर आर है। और जो तीसरा लेंस है प्लस तीन लेंस यहाँ, ये वाली जो आउटर वाली लेंस है वो वो भी क्या है, कन्वेक्स ही है भाई। तो अगर ये कन्वेक्स है तो इसको मैं मिटा देता हूँ, तो वो कुछ अपनी ऐसे दिखेगी, वो भी अपनी कन्वेक्स ही है ये वाली लेंस, और इसका भी रेडियस ऑफ कर्वेचर आर है, आर है तो फोकल लेंथ एफ है, इसका फोकल लेंथ एफ पॉजिटिव होगा और इसका भी फोकल लेंथ एफ पॉजिटिव होगा, लेकिन इस इस वाले लेंस की फोकल लेंथ निगेटिव होता है, जो कि हमें पहले से पता है। तो यहाँ पर वन अपन कॉम्बिनेशन का जो फोकल लेंथ होगा one upon F one plus one upon F two plus one upon F three, अगर वैल्यू डालोगे इसमें तो one upon F plus one upon F और माइनस वन अपन एफ, ठीक है ना। इन दोनों को मैंने इसका और इसका पॉजिटिव ले लिया और इसका निगेटिव ले लिया, तो ये इससे कैंसिल हो गया, तो जो एफ टू की वैल्यू आ गई वो आ जाएगी एफ, ठीक है ना। तो ये अपने पास आ गया इक्वेशन नंबर टू। इन दोनों को जोड़ोगे क्योंकि यहाँ पे इस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का कोई हमारे पास अभी यूज नहीं हुआ, तो कोई दिक्कत नहीं है। थाली में जितने रसगुल्ले हैं तो उस सभी को खाएं इस बात की गारंटी नहीं होता है। तो अगर F one upon F two की वैल्यू देखोगे तो यहाँ से एफ बाई टू और डिवाइडेड बाई एफ, तो एफ ने एफ को कट गया तो वन बाई टू मिला, one ratio two is the final solution. तो वन रेशियो टू अगर इसको फाइनल सोल्यूशन है तो वन रेशियो टू मतलब ये C option second sorry second option सही है। Thank you.